हेलो दोस्तों, आज सुबह सुबह YouTube की तरफ से 6 न्यू गजब के अपडेट्स आ गए हैं और आज के इस वीडियो में इन सभी अपडेट्स के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक यूट्यूबर हैं तो मेरी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि सभी अपडेट्स आपको अच्छे समझ में आ जाए। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए बताता हूं कि क्या क्या अपडेट अब यूट्यूब की तरफ से लॉन्च किए गए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले अपडेट। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे पहला अपडेट है यह है communitypost के क्विज पोस्ट को लेकर के है। जैसे दोस्तों अभी कुछ दिन पहले यूट्यूब ने एक अनाउंसमेंट किया था कि कम्युनिटी टैब में जो भी आप लोग पोस्ट डालते हैं, सो फ्रेंड्स जिनका भी educational चैनल होगा वो लोग communitypost में एक क्विज पोस्ट डाल पाएंगे। तो हालांकि दोस्तों ये फीचर्स यूट्यूब ने बहुत सारे क्रिएटर्स को दिया था, लेकिन बहुत सारे क्रिएटर्स को नहीं मिला था और ये बहुत अच्छा सक्सेसफुल साबित भी हुआ है, अच्छा वर्क कर रहा है। तो यूट्यूब ने इसी फीचर्स की एलिजिबिलिटी को इंक्रीज करने की बात की है कि फ्रेंड्स अब और भी ज्यादा जितने भी चैनल होंगे धीरे धीरे सभी यूट्यूबर्स के चैनल पे इस क्विज पोस्ट फीचर्स को हम लोग एलिजिबल करेंगे, यानी सभी लोगों को लॉन्च करेंगे। लेकिन यह रैंडमली लॉन्च करेंगे, किसी को मिलेगा किसी को नहीं मिलेगा, लेकिन अब इसको बहुत ज्यादा लोगों के पास देखने को मिलेगा। यानी अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पे, अगर आपका educational चैनल है या किसी और रिलेटेड चैनल है तो फ्रेंड्स आप कम्युनिटी टैब में क्विज पोस्ट कर पाएंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं हम सेकेंड न्यू अपडेट। दोस्तों यह जो अपडेट है यह है update metrics on keymetrics card for post in studio. जैसे दोस्तों आपको पता होगा कि आप अपने चैनल पे जो भी काम करते हैं उसका एनालिटिक्स डाटा आपके YT studio में और डेस्कटॉप साइट पे देखने को मिलता है। जैसे दोस्तों मान लीजिए आप अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियोज डाल रहे हैं या लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, तो आपके वीडियो का 28 दिन का, 7 दिन का, 90 दिन का या 365 दिन का जितना भी एनालिटिक्स डाटा है वो YT studio app में भी देखने को मिलता है। जैसे दोस्तों वहां पे आपके वीडियो पे 28 दिन में कितने व्यूज आ रहे हैं, कितने सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं, कितना उस पर वॉच टाइम आ रहा है, कैसा उसका इंप्रेशन जा रहा है, सब कुछ वहां पे आपको देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे अभी यूट्यूब ने एक अपडेट किया है कि आप जो communitypost डालते हैं और शॉर्ट्स वीडियो डालते हैं, तो जो communitypost डालते हैं ना उससे अभी तक क्या होता था कि सर सिर्फ आप ये चेक कर पाते थे कि आपके communitypost से या शॉर्ट्स वीडियो से कितने लोगों के पास इंप्रेशन जा रहा है और कितने सब्सक्राइबर्स मिल रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स अब आप कम्युनिटी टैब का जो भी पोस्ट डालेंगे और जो शॉर्ट्स वीडियो का जो भी है उसका एनालिटिक्स डाटा अब आप YT studio में चेक कर पाएंगे कि आपके उस पोस्ट से कितने आपके वीडियो का इंप्रेशन जा रहा है, आपकी उस पोस्ट से कितने सब्सक्राइबर्स मिल रहे हैं, आपकी उस पोस्ट से या शॉर्ट्स वीडियो से कितने लाइक्स मिल रहे हैं। यानी फ्रेंड्स लाइक्स और सब्सक्राइबर्स वाला जो एनालिटिक्स डाटा है, एडवांस डाटा आपको अब YT studio में देखने को मिलेगा और इसको यूट्यूब ने इसको लॉन्च भी कर दिया है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे न्यू अपडेट। दोस्तों फ्रेंड्स है Launch YouTube Emotes को लेकर के। अब इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से समझना। जैसे दोस्तों बहुत सारे यूट्यूब पे लाइव करते हैं और लाइव में लोग चैट करते हैं और इमोजी वगैरह भेजते हैं। सो फ्रेंड्स अब क्या होगा कि जिनका भी गेमिंग का चैनल होगा वो लोग जब लाइव करेंगे तो उनके लाइव में आप लोग इमोजी भेज पाओगे और इमोट्स भेज पाओगे, यानी नए नए स्टिकर्स भी अब भेज पाएंगे। यानी फ्रेंड्स लाइव स्ट्रीम का जो एंगेजमेंट है ना उसको ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज कर पाएंगे और अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर पाएंगे। यानी इमोट्स का, ज़्यादा से ज़्यादा स्टिकर का भी फीचर्स अब लाइव स्ट्रीम में आपको देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं फोर्थ अपडेट। दोस्तों यह है न्यू यूट्यूब क्रिएटर्स वेबसाइट के लिए, यानी दोस्तों जो नए यूट्यूब क्रिएटर्स हैं उनके लिए यूट्यूब ने एक वेबसाइट लॉन्च किया है लाइव स्ट्रीम को लेकर के, जिससे कि फ्रेंड्स वहां पे वो जाके पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं, समझ सकते हैं कि लाइव स्ट्रीम कैसे किया जाता है, लाइव स्ट्रीम करने से क्या फायदा होता है और कैसे लाइव स्ट्रीम की मदद से अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स अब बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट जो कि पांचवा अपडेट है, यह है टॉप रिमिक्सेस को लेकर के। जैसे दोस्तों आपको पता होगा कि अगर आपकी यूट्यूब की वीडियो से कोई शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट करता है तो उसका भी एनालिटिक्स डाटा अब आपको YT studio में देखने को मिलेगा, जो कि होगा टॉप रिमिक्स से। लेकिन फ्रेंड्स अब इसमें और भी इसको एडवांस कर देगा यूट्यूब कि आपकी जो वीडियो को किसी ने अगर टॉप रिमिक्स किया है यानी शॉर्ट वीडियो क्रिएट किया है या आपकी उस वीडियो का कोई पार्ट यूज किया है, सो फ्रेंड्स वहां पे अब आपको टॉप रिमिक्स में देखने को मिलेगा कि आपकी कौन वीडियो से किसने क्या पार्ट यूज किया, मतलब कौन सी वीडियो से रिमिक्स बनाया गया है और कितनी बार रिमिक्स बनाया गया है, सारा एनालिटिक्स डाटा अब आपको YT studio में देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट जो कि है लास्ट अपडेट, छठवां अपडेट है, ध्यान से सुनना। यह है friends image post on iOS device को लेकर के। जैसे दोस्तों आपको पता होगा कि अगर आपको कम्युनिटी टैब मिला होगा तो आप लोग अपने कम्युनिटी टैब में क्या करते हैं, पोस्ट डालते हैं, बोर्ड पोल करते हैं, इमेज पोल करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का अपडेट आपको मिला होगा। लेकिन बात की जाए दोस्तों जो एप्पल डिवाइस वगैरह थे, जो iOS device वगैरह थे, उन लोग जब communitypost करते थे ना उनको बहुत सारे फीचर्स नहीं मिलते थे। लेकिन फ्रेंड्स अभी यूट्यूब ने अपडेट कर दिया कि जिनके पास iOS device वगैरह है या एप्पल का फोन वगैरह है तो वो लोग communitypost में जो भी लोग पोस्ट डालेंगे उसमें वो लोग टेक्स्ट का, इमोजी का और स्टिकर का भी यूज कर पाएंगे। साथ ही में दोस्तों जब वो लोग उसको यूज कर लेंगे, अगर कहीं पे कोई चीज टाइटल वगैरह लिखने में मिस्टेक हो गया है उसको एडिट भी कर पाएंगे। हालांकि दोस्तों ये जो फीचर था पहले एंड्रॉइड यूजर्स को था, फिर उसने iOS users के लिए लॉन्च किया। अभी पूरी तरीके से सभी लोगों को मिला नहीं था, लेकिन यूट्यूब का कहना कि अब सभी iOS और एंड्रॉइड डिवाइस सभी लोगों को यह फीचर्स मिल जाएगा, यानी हम लोग दे देंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पे थे ये 6 न्यू अपडेट जो कि यूट्यूब ने लॉन्च किए हैं और आपको मैंने आज की जानकारी में बताया। मेरी वीडियो में आप कमेंट करके बताइए कि कौन सा अपडेट आपको सबसे ज्यादा बेस्ट लगा है। वीडियो अच्छी लगी है, अपडेट पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे किसी हेल्पफुल वीडियो में नई अपडेट्स नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.